नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर राजीव कुमार, दंत एवं मुंह रोग विशेषज्ञ, मार्तंड ज्योतिष केंद्र में आपका स्वागत करता हूं। मेरे गुरु देवज्ञ श्रीपति त्रिपाठी जी इस ज्योतिष केंद्र के संस्थापक हैं और मैं उनका शिष्य हूं। और जो समाज के बारे में, समाज के हर तबकों के बारे में एक अच्छी सोच रखती है और लोगों का जीवन कैसे, लोगों के जीवन का कैसे उत्थान हो, उसके बारे में हमारे गुरुजी हमेशा नए नए प्रयोग करते रहते हैं और लोगों को मदद करते हैं। मैं इनसे प्रभावित होकर करके और इस ज्योतिष केंद्र से जुड़ा। आज से कई एक साल पहले एक्चुअली हमारी पत्नी काफ़ी चिंतित रहती थी मेरे व्यवसाय को लेकर करके, मेरे स्वास्थ्य को लेकर करके, मेरी सामाजिक प्रतिष्ठा को लेकर के कि हमारे हस्बैंड काफ़ी मेहनत करते हैं लेकिन उस हिसाब से अपने जीवन में मुकाम को नहीं प्राप्त कर रहे हैं। वो बहुत ही चिंतित रहती थी और इस कारण इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से, प्रिंट मीडिया के माध्यम से वो देखते रहती थी। जितने भी ज्योतिषाचार्य लोग होते थे जिनका कार्यक्रम आता था उनको वो देखती थी और चाहती थी कि हम हस्बैंड वाइफ जा कर के और उनसे कुछ परामर्श ले और मेरा जीवन अच्छी तरह से चले। वो हमेशा देखती थी और देख करके हमको बताती थी कि चलिए, है ना, इनसे हम लोग परामर्श लेंगे ताकि हमारा जो जीवन हो, जितने हम हस्बैंड वाइफ मेहनत करते हैं तो उसके अनु अनुकूल हमको फल मिलता नहीं है। तो चलिए और चल करके उनका हम लोग परामर्श लें और अपने जीवन में नई ऊंचाई को छू सके। लेकिन हम उसको हमेशा समझा दिया करते थे कि देखो, कर्म पे विश्वास करो, है ना, हम लोग ज्योतिषचार्य पे विश्वास नहीं करेंगे, अपना काम करेंगे, जितना काम करेंगे उतना फल मिलेगा, जितना हम काम करते उतना फल मिलता है, बराबर उसको हम चुप करवा देते थे। इसी क्रम में हमारे गुरु गुरुदेव जो श्रीपति त्रिपाठी जी हैं, उनके कुछ लेख आए हुए थे पेपर में, पत्रिका में, है ना, वो पढ़ी जिस पे उनका मोबाइल नंबर था। इसने कांटेक्ट किया, कांटेक्ट करके और इनसे वो टाइम ली मिलने के लिए। तो इसी बीच में फ़ोन जो है वो डिस्कनेक्ट हो गया, फिर फ़ोन रख दी, फिर दो चार दिन के बाद ट्राई की, फिर फ़ोन लग गया और गुरुजी से अपॉइंटमेंट ले ली। अपॉइंटमेंट लेने के बाद हमसे काफ़ी विनती की कि नहीं, एक बार मेरा बात मानिए और चलिए, और गुरुजी से हम लोग परामर्श लेते हैं। श्रीपति त्रिपाठी जी से उस समय ये हमारे गुरुजी नहीं थे, एक श्रीपति त्रिपाठी जी थे जो ज्योतिषाचार्य थे, तो उनसे हम लोग चल करके और परामर्श लेंगे अपने हस्तरेखा के बारे में, अपने कुंडली के बारे में हम लोग जानकारी प्राप्त करेंगे। एक बार मेरा बात मानिए और चलिए। हम अपनी पत्नी का बात मान करके और आए आए और जैसे ही श्रीपति त्रिपाठी जी से हमारी मुलाकात हुई, प्रथम मुलाकात हुई, मैंने साफ साफ शब्दों में इनको कहा कि बाबा ऐसा है कि हमको ज्योतिषचार्य पे, ज्योतिषी पे हमको भरोसा नहीं है, हमको अपने कर्म पे भरोसा है और मैं अपना काम करता हूँ, जिस फील्ड में हूँ मैं उसमें काम करता हूँ, जितना होगा मिलेगा। तो गुरुजी बहुत ही ध्यानपूर्वक मेरी सारी बातों को सुने, उसके बाद हमारी जन्म कुंडली देखे और उन्होंने परामर्श देना शुरू किया। और रियली जब से इनके संपर्क में आए हैं, मेरा जो भावना था, जो मेरा विचार था, वो विपरीत हो गया। और इस पद्धति के द्वारा, इस पद्धति के माध्यम से लगा कि नहीं, निश्चित रूप से जीवन में उत्थान होता है और हस्तरेखा भी कोई चीज़ होती है। सारा का सारा आज के डेट में मुझे इतनी विश्वास और आस्था बन गई है कि अब मैं इनको गुरु के रूप में अपना लिया। और गुरु जी के प्रति इतनी मेरी आस्था मन में हो गई कि अब हम लोग कोई भी कार्य करते हैं, कोई भी कार्य, तो बिना इनके परामर्श से हम लोग नहीं करते। जैसे छोटे वाले बेटा का ही मन था कि मैं आईएएस की तैयारी करूं, मैं यूपीएससी की तैयारी करूं और मैं डीएम कलेक्टर वगैरह जो होता है से मैं बनूं, और उसने किताब भी खरीद लिया था। इसी बीच में हुआ कि नहीं, पहले जब तक हम लोग कोई भी चीज़, जब से इनके संपर्क में आए हैं तो कोई भी चीज़ होता है, जब तक हम लोग इनसे राय लेते हैं, ये परामर्श नहीं देते, उस चीज़ को हम लोग नहीं करते। तो किताब खरीदने के बाद हम जब छोटे वाले बेटे के साथ गुरुजी के पास आए तो गुरुजी ने फिर छोटे वाले बेटे की कुंडली देखे और देख करके और बोले कि नहीं डॉक्टर साहब, इसको इस लाइन की तरफ ये यूपीएससी का तैयारी नहीं करेगा, इसका जो भाग्य रेखा बता रहा है वो शिक्षा की तरफ अगर बढ़ेगा तो जीवन में एक अलग समाज में प्रतिष्ठा प्राप्त करेगा। तो हमारी राय है कि ये एजुकेशन में ही काम करें। और गुरुजी का बात मान कर करके, और मैं जो मेरा छोटा वाला बेटा सोमू है, उसने फॉरेन की कई एक एग्जामों को फेस किया। उसके बाद उसने लास्ट में ऑस्ट्रेलिया के जो सिडनी शहर है उसमें यूएनएसडब्ल्यू की एक यूनिवर्सिटी है, वहाँ के एग्ज़ाम को इसने कंप्लीट किया और वहाँ के लिए क्वालिफाई होकर के आज वहाँ पे पढ़ाई कर रहा है। तो इस तरह की कितनी घटनाएं हैं मेरे जीवन में कि गुरुजी के परामर्श के द्वारा आज हम जीवन में नित्य प्रतिदिन आगे बढ़ रहे हैं। और हम सभी लोगों को राय भी देंगे कि जीवन में एक गुरु होना चाहिए।
एक आस्था के भी गुरु होना चाहिए, एक आध्यात्मिक भी गुरु होना चाहिए जो आपको सही मार्गदर्शन देंगे। जीवन में बहुत सारा चीज़ ऐसी होती है जिसके जानकारी के अभाव में हम बहुत कुछ नहीं कर पाते हैं। अब इस ज्योतिष केंद्र के माध्यम से मैं जिस विभाग से डिपेंड बिलोंग करता हूँ, दांत और मुंह विशेषज्ञ के रूप में अपनी पहचान बनाई हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि इस केंद्र के माध्यम से दर्शकों को, अपने दोस्तों को कुछ दांत के बारे में भी जानकारी दे सकूं, ताकि जानकारी के अभाव में हमारे दांत जो हैं वो दांत और मुंह समय के पहले विभिन्न प्रकार के बीमारियों से ग्रसित हो जाते हैं। जैसे बहुत छोटी-छोटी बातें हैं जिसको हम लोग नज़रअंदाज करते हैं और जब उम्र बहुत बढ़ जाती है तो फिर हम लोग कितनों भी पैसा खर्चा करते हैं, दिल्ली, मुंबई या विदेशों में भी जाकर के इलाज कराते हैं, तो एक छोटी सी बीमारी बहुत बड़ी बीमारी के रूप में बढ़ जाती है। तो छोटी-छोटी बातों को ध्यान देना, जैसे मुंह को कैसे साफ करें, किस तरह का मंजन का प्रयोग करना चाहिए, पेस्ट का प्रयोग करना चाहिए या दातुन का प्रयोग करना चाहिए, ये सबसे पहले ज़रूरी है। तो हर व्यक्ति को दिन में दो बार दांत और मुंह को साफ करना चाहिए, सुबह में भी और रात में बेड पे जाने के पहले। सुबह में तो सब लोग करते हैं क्योंकि बचपन से हमारी यही आदत होती है। बहुत कम लोग होते हैं जो रात में सोने के पहले ब्रश करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है रात्रि का। कारण क्या है कि एक जो सामान्य व्यक्ति होते हैं उनके सोने की जो आदत होती है वो छः से आठ घंटे की होती है और कहा भी गया है कि एक स्वस्थ व्यक्ति को छः से आठ घंटा सोना चाहिए। तो जो हम छः से आठ घंटे सोते हैं उस क्रम में हम ना गार्गल करते हैं ना हम दांत और मुंह को साफ करते हैं। तो इस कारण जब हम रात का लास्ट डिनर करते हैं, अंतिम समय का खाना खाते हैं, वो अगर आप हमारे दांत और मुंह में फंसे रह जाएंगे तो छः से आठ घंटा वो फंसते हैं, छः से आठ घंटा फंसेंगे, फिर दूसरा दिन में अगर वो फंसा रह गया तो वो सड़ेंगे। कोई भी चीज़ जब दांत में फंसे हुए और सड़ेंगे तो उसमें एसिड का फॉर्मेशन होगा। जब एसिड का फॉर्मेशन होता है तो वहाँ काफ़ी तेज़ी से बैक्टीरिया ग्रो करते हैं और दांतों में संक्रमण होता है। तो ये जानना चाहिए कि हम लोग को रात में ब्रश जरूर करना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, किस तरह का ब्रश प्रयोग करना चाहिए? तो ब्रश का जो ब्रिसल्स हो वो सॉफ्ट होना चाहिए, हार्ड ब्रिसल्स का ब्रश यूज नहीं करना चाहिए। नंबर थ्री, घड़ी के टाइम से सिर्फ हम लोग को दो मिनट ब्रश करना चाहिए, एक मिनट नीचे और एक मिनट ऊपर। ऊपर वाले दांतों को नीचे की तरफ ब्रश करना चाहिए और नीचे वाले दांतों को ऊपर की ब्रश करना चाहिए। बहुत सारे हमारे यहाँ जब पेशेंट आते हैं दिखाने के लिए तो वो प्रश्न उठाते हैं कि सर दातुन अच्छा होता है कि ब्रश अच्छा होता है। देखिए दोनों का अपना इंपॉर्टेंस है। ब्रश के जो ब्रिसल्स होते हैं इतने महीन होते हैं कि आपके दांत के बीच में जो गंदगी होते हैं उसको अच्छी तरह से निकाल देते हैं, क्योंकि जो गंदगी होता है वो दांत के बीच में ही फंसा होता है।
तो अच्छी तरह से निकाल देंगे। दातुन को आप कितनों भी चबाइएगा तो वो बहुत महीन नहीं हो पाता है, तो वो दांत के बीच की जो गंदगी होती है उसको नहीं निकाल पाता है। तो इस कारण हाँ, दातुन से क्या फ़ायदा है कि दातुन आपके मसूढ़े पे मसाज करते हैं, या कुछ आयुर्वेदिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो दातुन होते हैं, जैसे नीम का दातुन हो गया, चिरचिरी का दातुन हो गया, तो उसके जो रस होते हैं नीम के, तो वो एंटीसेप्टिक का काम करते हैं, हार्मफुल बैक्टीरिया को किल करते हैं, तो वो अच्छा है। तो हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि एक टाइम ब्रश का यूज कर सकते हैं और एक टाइम हम लोग दातुन का यूज कर सकते हैं, तो मसूड़े पे मसाज भी हो जाएगा और ब्रश से जो गंदगी होगी वो गंदगी भी हो जाएगी। दूसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है वो होता है मुंह से दुर्गंध आना या दांत और मसूड़े से खून का आना। तो इसको आम बोलचाल की भाषा में हम लोग पायरिया के नाम से जानते हैं और टेक्निकल हम लोग अपनी भाषा में इसको दो बीमारी का रूप देते हैं, एक को जिंजिवाइटिस बोलते हैं और एक को पेरियोडोंटाइटिस बोलते हैं। जब शुरुआती ये प्रॉब्लम होती है, है ना, तो उसको हम लोग जिंजिवाइटिस बोलते हैं, है ना, जिंजाइवा मसूड़े को बोलते हैं। तो इन्फेक्शन ऑफ द जिंजाइवा, जब मसूड़े में इन्फेक्शन होगा तब हम लोग उसको जिंजिवाइटिस बोलेंगे। अगर वहाँ पे हम इलाज करवा लेते हैं तो हमारा पायरिया ठीक हो जाएगा। अगर वहाँ पे हम इलाज नहीं करवाते हैं तो उसके बाद पेरियोडोंटाइटिस में वो बदल जाता है। पेरियोडोंटाइटिस क्या होता है भाई कि पेरिडोंसियम होता है, जिंजाइवा के नीचे पेरिडोंसियम स्ट्रक्चर होता है, जो दांत के सपोर्टिंग स्ट्रक्चर होते हैं, जैसे उसमें बोन्स है, पेरिडोंसियम है, वो दांत को कस के जकड़े रहते हैं। जब शुरू का इलाज हम लोग नहीं करवाते हैं, जब जिंजिवाइटिस होता है तो वो पद, वहाँ पे परिवर्तित हो जाता है पेरियोडोंटाइटिस में, यानी कि जो बोन्स है और सपोर्टिंग स्ट्रक्चर्स है उसमें इन्फेक्शन हो जाएगा। और शुरू में तो ब्लीडिंग होता है, मुंह से दुर्गंध होता है, बाद की जो बीमारियां हैं उसमें मवाद आने शुरू हो जाते हैं, आपके हड्डी गड़ने लगते हैं, है ना, आपके दांत हिलने लगते हैं, तो समय से पहले ही आपका जो दांत है वो निकल जाता है। और एक चीज़ हम लोग को जानना चाहिए कि इतना जो हम सफाई सुथरा पर ध्यान दे रहे हैं, मैक्सिमम जो दांत की बीमारियां होती हैं वो गंदगी के चार कारण होता है। जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, जो मेरा अनुभव रहा है, वो उसमें हम आए दिन यही देखते हैं कि लोग दांतों की सफाई अच्छे से नहीं करते हैं, मुंह की सफाई अच्छे से नहीं करते हैं, इसके कारण दांतों में विभिन्न प्रकार की बीमारियां होती हैं। तो सबसे पहले है कि दांत को अच्छी तरह से साफ करें। तो कैसे साफ करें, पायरिया क्या है, उसका इलाज हो गया। तीसरी जो, तो एक चीज़ और हम बोलना चाहेंगे कि इसमें हम लोग को जानना चाहिए कि हम लोग के मुंह में कितने तरह की दांत होते हैं, उसका इम्पोर्टेंट क्या है, क्यों हम सफाई करेंगे, क्यों हम दांत को बचाएंगे।
तो इसलिए बचाएंगे कि हम लोग का जो ओरल कैविटी है उसमें चार प्रकार के दांत होते हैं। जो आगे वाला दांत होता है जिसको हम लोग इंसाइजर्स के नाम से जानते हैं या कटिंग टीथ बोलते हैं। जनरली हम लोग फ्रूट्स आगे से खाते हैं, तो अगर आगे का दांत नहीं रहेगा, इंसाइजर्स नहीं रहेगा, तो हम लोग को फल खाने में कठिनाई होगी। तो आप इसका इंपॉर्टेंट समझ लीजिए। इंसाइजर्स के बाद कैनाइन होता है जिसको हम लोग टीयरिंग टूथ बोलते हैं। ये फाड़ने का काम आता है। जनरली जो ईख होता है, ईख को हम लोग खाते हैं या कोई भी फाड़ने का जो काम होता है हम लोग कैनाइन से करते हैं। तीसरे तरह का जो दांत होता है वो प्रीमोलर होता है, जिसका दूसरा नाम क्रशिंग टीथ बोलते हैं। ये क्रश करता है, कोई भी जो हम खाद्य पदार्थ काटते हैं, है ना, तो उसको ये क्रश करता है। उसके पीछे के जो दांत, जो चौथे प्रकार के दांत होते हैं उसको हम लोग मोलर बोलते हैं, या उसका दूसरा नाम है ग्राइंडिंग टीथ, यानी कि कटिंग टीथ हो गया, टीयरिंग टीथ हो गया, है ना, क्रशिंग टीथ हो गया, और पीसने वाला दांत हो गया, ग्राइंडिंग टीथ हो गया। तो हर का अलग अलग इंपॉर्टेंट है। फल आगे से खाएंगे, साइड से ईख खाएंगे, फल को और छोटा छोटा टुकड़ों में डिवाइड करना है तो उसको हम प्री मोलर से करेंगे। अब जो हम फल को बहुत छोटे छोटे टुकड़ों में बांट दिए तो उसको हम पीसने का काम कहाँ से करेंगे, मोलर से करेंगे। तो आप देख रहे हैं दोस्तों कि आपके दांत चार प्रकार के होते हैं, चारों का अलग अलग इंपॉर्टेंट है। जब ये दांत नहीं रहेंगे तो आपको भूजा खाने में परेशानी होगी, आपको ईख खाने में परेशानी होगी, आपको फल खाने में परेशानी होगी। तो समझिए कि कितने तरह की परेशानी होगी। और हम जानते हैं कि एक स्वस्थ व्यक्ति के लिए बैलेंस डाइट बहुत ज़रूरी है। बैलेंस डाइट का परिभाषा होता है कि a diet contains carbohydrate, protein, fat, mineral, vitamin, roughage and water. यानी कि संतुलित आहार उसको हम बोलेंगे जिसमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा होनी चाहिए, प्रोटीन की मात्रा होनी चाहिए, है ना, वसा की मात्रा होनी चाहिए, रफेज होना चाहिए, जो रेशेदार चीज़ होती है उसको हम लोग रफेज बोलते हैं, और पानी भी प्रचुर मात्रा में हमको लेना चाहिए। जब इतने चीज़ हम प्रतिदिन लेंगे तब हम एक संतुलित आहार लेंगे और हम स्वस्थ रह सकते हैं। तो देख लिए कि दांत कितने प्रकार के होते हैं, सारा का इंपॉर्टेंट क्या-क्या है। अब एक और बीमारियां हैं जो बहुत सारे पेशेंट का कंप्लेन रहता है, वो रहता है दांतों में दर्द। तो मैंने अभी सफाई के क्रम में आपको बताया कि जब आप दांत को सही तरीके से नहीं साफ करेंगे, अगर खाद्य पदार्थ वहाँ पे डिपॉजिट हो जाएगा, जमा हो जाएगा, तो एसिड बनेगा, एसिड बनेगा तो बैक्टीरिया ग्रो करेगा, बैक्टीरिया का जन्म वहाँ पे होगा तो बैक्टीरिया दांतों में सड़न करेगा। तो जब दांतों में सड़न हो जाती है तब जनरली आपके दांत में दर्द होते हैं। और जिन लोगों को दांत में दर्द हुआ होगा वही जानते हैं कि दांत का जो दर्द होता है वो कितना मतलब कठिनाई देता है, कितना कष्ट देता है। तो उससे बचाव के लिए हम लोग दांत को साफ सुथरा रखेंगे। अब चलिए, दांत में दर्द हो गया तो दांत में दो तीन कारणों से दर्द होता है। पहला तो मैंने बताया कि सड़न हुआ तब दर्द होता है, कीड़े लगने के चलते। एक कारण और बहुत इंपॉर्टेंट कारण है जिसके चलते दांतों में दर्द होता है। अगर आपके दांत घिस गए हैं, आपका जो दांत है बचपन में, है ना, जब परमानेंट दांत आया तो वो अगर एक अलाइनमेंट में नहीं आया है तो उसके कारण आपका दांत अगर झिकझग है, इधर उधर है, तो ठीक से दांत नहीं बैठने के कारण आपके दांत घिस जाते हैं। तो दांत घिसने के कारण भी दांत में दर्द होता है। तो ये मुख्य कारण है। तो उसके अगर सड़न के चलते हुआ है तब हम लोग रूट कैनाल के द्वारा दांतों को बचाते हैं, या रूट कैनाल होने लायक नहीं है, रूट कैनाल को शॉर्ट भाषा में हम लोग आरसीटी बोलते हैं। अगर आरसीटी से बचने लायक नहीं है, अगर मवाद ज़्यादा बन गया है, लीजन ज़्यादा बन गया है, तब फिर हम लोग एक्सट्रैक्शन करते हैं, दांत को निकाल देते हैं। अगर दांत घिस गया है और उसके चलते दर्द है तो वहाँ पर अगर आरसीटी की जरूरत पड़ती है तो आरसीटी करते हैं, और नहीं तो विदाउट आरसीटी हम लोग दांत के ऊपर लेयर चढ़ा देते हैं लाइट क्योर के माध्यम से, <coughs> या दांतों के ऊपर क्राउन लगा देते हैं। तो इस तरह से हम लोग दांत को बचा सकते हैं। तो आप देख लिए कि कितना इंपॉर्टेंट है। हम लोग एक लाइन में बोल सकते हैं कि दांत एवं मुंह हमारे स्वस्थ शरीर का आईना है। दोस्तों, दांत और मुंह के बारे में जो मैंने आपको जानकारियाँ दी, इस वीडियो में हम यहीं तक छोड़े जाते हैं। अगले वीडियो में दांत अगर टेढ़े मेढ़े हैं तो उसका हम कैसे उपाय करें, ठीक है, कैंसर कैसे हो जाता है, पान गुटखा का प्रयोग करना कि नहीं करना चाहिए, विभिन्न और जो प्रश्न आप लोगों के जो होते हैं, जो हमारे क्लिनिक में आते हैं और पूछते हैं, उन सारे बातों का आंसर के साथ मैं अगले वीडियो में फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार।